बहुत समय पहले की बात है जब पाताल लोग में एक खतरनाक और बेहद शक्तिशाली राक्षस का राज था जिसका नाम मायसुर था उसने पाताल लोग में सबका जीना मुश्किल कर दिया था मैं तुम सबका राजा हूँ मैं सबसे शक्तिशाली हूँ और तुम सब मेरे गुलाम हो सब उसके अत्याचार से परेशान थे और उससे छुटकारा पाना चाहते थे एक दिन जब मायसुर अपने महल से निकला तो एक नादान बालक खेलते खेलते उसके सामने आ गया उसने शक्तियों के एहंकार में चूर मायसुर ने बच्चे को देखा और कहा एए बच्चे तेरी इतनी हिम्मत कि तुम मुझ से आगे चलेगा लगता है आज तुझे तेरी मौत बुला रही है और ऐसा कहकर उसने बच्चे को मारने के लिए अपना हाथ उठाया तब ही वहाँ एक बूढ़ी औरत आती है और कहती है इससे पहले कि आप कहानी में खो जाए हिंदी स्टोरी बॉक्स चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो लाइक करना न भूले अब कहानी शुरू करते हैं एक छोटे बच्चे पे क्या अपनी शक्ती दिखाते हो अगर हिम्मत है तो उन तीन भाईयों को मार कर बताओ तब समझेंगे हम कि तुम्मे कितनी शक्ती है ये सुनकर माया सुर को बहुत गुस्सा आया उसका जी चाहता था कि वो इस बूढ़ी औरत को भी मार दे मुझे पता है मुझे कोई नहीं हरा सकता लेकिन मैं जानना चाहता हूँ कि ऐसा कौन है जिसने तेरे दिल में ये उमीद जगाई कौन है पता मुझे बूढ़ी औरत माया सुर को बताती है कि वो तीनों भाई धर्ती के वासी है और उन्हें जादूई शक्तियों का वर्दान है माया सुर ये बात सुनकर धर्ती पे आ जाता है और उन तीनों भाईयों को छुप कर देखता है ताकि उनकी शक्ति का अंदाजा लगा सके माया सुर को ऐसे चुप कर तीनों भाईयों को देखते हुए एक माया वी तोता देख लेता है और हसने लगता है ये देखकर माया सुर को तोते पे बहुत गुस्सा आता है तभी तोता माया सुर से कहता है अब तोते की बात को सुनकर माया सुर को और भी गुस्सा आ जाता है एक तोते तुझे क्या लगता है कि मैं इन तीनों भाईयों से डर गया नहीं कभी नहीं मैं तो उनके एक साथ आने का इंतजार कर रहा हूँ ताकि एक ही साथ इन तीनों भाईयों को मौत के घाट उतार कर पूरी दुनिया को बता दूँ कि मैं ही हूँ सबसे ज्यादा शक्ति शाली माया सुर को पता था कि वो तीनों भाई हर सुबह नदी में स्नान करने जाते हैं उसने यही समय सही समझा उन पर आक्रमन करने के लिए अगले दिन वो नदी के पास उन तीनों की राह देख रहा था और हमेशा की तरह वो तीनों स्नान करने के लिए आए माया सुर ने उन पर हमला कर दिया नदी में से बचाओ बचाओ की आवाजे आने लगी और ये आवाजे सुनकर माया सुर हसने लगा तभी अचानक से ये आवाजे बंध हो गई और पूरे गातावरण में शांती सी छा गई क्योंकि अभी सुर्य उदय नहीं हुआ था इसलिए कुछ साफ साफ नहीं दिख रहा था कि क्या हुआ माया सुर नदी के पास गया देखने के लिए कि क्या हो रहा है नदी के किनारे दो भाई गिरे हुए थे माया सुर को लगा कि दोनों भाई तो मर गए लेकिन तीसरा भाई कहा है तब ही अचानक से माया सुर की तरफ पानी की बड़ी लहर आगिरी वो जब तक उस लहर में समल पाता उसने महसूस किया कि वो बर्फ में जम चुका है कुछ देर बाद जब माया सुर को होश आया तब उसने देखा कि वो एक पेड से बढ़ा हुआ है उसने बहुत कोशिश की कि वो पेड से खुद को छुडा ले लेकिन वो छुडा नहीं पाया तब ही तीनों भाई उसके सामने आकर हसने लगते हैं और कहते हैं क्यों? क्या हुआ? जरा डर लग रहा है ना? कितनी शरम की बात है पाता लोग का राजा अब हमारे सामने ठंड से कापते हुए डर रहा है नहीं भाईया इसे डर नहीं लगता है ये तो हमें मारने आया है और दुनिया को अपनी शक्ति दिखाना चाहता है तभी मायासुर खुद को आजाद कर लेता है और अजीत पे हमला कर देता है अजीत हवा में उड़ने लगता है और मायासुर से उसकी छड़ी लेकर तोड़ देता है लेकिन अभी माया सुरहार मानकर बैठने वाला नहीं था वो खुद भी हवा में उड़ने लगा और उसने अजीत पे हमला करके उसको नीचे गिरा दिया और हसने लगा तभी अरुन और अर्जुन ने अजीत को उठाया और अरुन ने अपनी पानी की शक्ती से माया सुरह पे हमला कर दिया और उसको उठा कर पटक दिया और फिर तीनों भाईयों ने एक साथ अपनी शक्ती को मिला कर माया सुरह पे हमला कर दिया और माया सुरह को बुरी तरह से घायल कर दिया क्यों, बोलती बंद हो गई, चाहे तुम कितने भी शक्तिशाली क्योडा हो, लेकिन हमारे साथ भगवान का अशुरवाद है, लेकिन मुझे ये समझ नहीं आ रहा है कि तुम हमें मारना क्यों चाहते थे, तभी वहाँ पर तोता आ जाता है, और तीनों भाईयों को पूरी बा जानने के बाद तीनों भाईयों ये फैसला लेते हैं कि वो उसे मार देंगे, ताकि बाता लोक उसके अत्याचारों से मुक्त हो जाए, नहीं, मुझे सजा दीजिये, मेरी गलतियों के लिए मुझे सजा दीजिये, लेकिन मेरे प्रान मत लीजिये, माया सुर को देखते हुए तीनों भाईयों को उस पर दया आ जाती हैं और वो उसकी बात मान लेते हैं, और उसकी सजा के लिए उसे उसके ही पाता लोक में एक गुलाम बना देते हैं, आखिरकार माया सुर को उसके अहंकार की सजा मिल ही गई, और उसे उसके लिए उसका फ इस कहानी का कौन सा भाग आपको सचे ज़्यादा पसंद आया नीचे कमेंट करके जरूर बताएं। अगर आप चाहते हैं कि आपकी कहानी हिंदी स्टोरी बॉक्स पर दिखाई जाए तो आप हमें अपने कहानी भेज सकते हैं। जिसके कहानी हमें सबसे अच्छी लगेगी हम अगली कहानी वही दिखाएंगे। ऐसे ही मज़ेदर कहानिया देखने के लिए यहाँ क्लिक करें। मिलते हैं अगली कहानी में।